बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू SMILEY Food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे रोज़ेदार बच्चों के लिए ब्रेड पकोड़े की रेसिपी। ऊपर से crispy और अंदर से मसालेदार आलू के ब्रेड पकोड़े इतने टेस्टी बनते हैं कि बच्चे तो बच्चे, बड़े भी पूरी प्लेट भर के साफ कर जाएंगे। तो चलिए Ramzan special crispy bread pakora किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं।
Bread pakoda बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक किलो के करीब उबले हुए आलू ली हूँ और इसका छिलका निकाल ली हूँ। अब थोड़ा सा हम इसे मैश कर देंगे। तो मैशर की मदद से इस तरह से थोड़ा सा बारीक कर लेंगे। आप चाहे तो हाथों की मदद से भी कर सकते हो। आलू के मैंने इस तरह से बारीक टुकड़े कर ली हूँ। चलिए अब ब्रेड पकोड़े के लिए इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। पकोड़े के लिए स्टफिंग बनाने के लिए गैस पे एक कढ़ाई रखी हूँ, उसमें दो चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो गया, उसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा। अब यहाँ पर दो इंच का अदरक का टुकड़ा है और छः से सात हरी मिर्चें, दोनों को मैंने कूट कर ली हूँ, ये डाल देते। थोड़ा सा चला लेते। अदरक और हरी मिर्च को बहुत ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, हल्का सा कच्चा फ्लेवर इसका ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ी सी इसमें हींग भी डाल देंगे। हींग ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पर अदरक हरी मिर्च फ्राई हो गई है, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल देते और अब इसमें हम आलू डाल देंगे, जो आलू के हमने टुकड़े करके रखे हैं। पहले मिला देते इसे, फिर दूसरे मसाले डालेंगे। अब इसमें डाल देते हैं हम नमक टेस्ट के हिसाब से। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच ही गरम मसाला पाउडर डालेंगे, कोई भी गरम मसाला आप ले सकते हो, और आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कसूरी मेथी डाल रही हूँ मैं, आप कसूरी मेथी को स्किप भी कर सकते हो। और चटपटा सा फ्लेवर देने के लिए आधा चम्मच से थोड़ा कम मैंने चाट मसाला पाउडर ली हूँ। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते। तो स्टफिंग थोड़ी सी आपको चटपटी और तीखी स्पाइसी बनाना है, क्योंकि ब्रेड आ जाता है तो थोड़े से मसाले कम लगते हैं। यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, क्योंकि आलू भी हमारे अच्छे से उबले हुए हैं। बस मसालों में हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ। और जो भी आलू के बड़े टुकड़े थे उसे इस तरह से चम्मच की मदद से मैंने दबाकर मैश कर ली हूँ। तो ये स्टफिंग हमारी चटपटी सी बनकर तैयार है। लास्ट में हम बहुत सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं और गैस बंद कर देंगे।
अब इसे हम बर्तन में निकाल लेंगे ठंडा करने के लिए और वहाँ तक ब्रेड पकोड़े के लिए जो बैटर होता है ना बेसन का, वो घोल बना लेते हैं। पकोड़े के लिए बेसन का घोल बनाने के लिए सबसे पहले डालेंगे हम आधा चम्मच जैसी है अजवाइन। इसे हम हाथों पर इस तरह से क्रश करके डालेंगे मसल के, ताकि इसकी खुशबू और फ्लेवर बहुत अच्छा आए। अब नमक डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से। दो पिंच यहाँ पर मैंने बेकिंग सोडा यानी खाने का सोडा ली हूँ। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे, तो अभी एक गिलास पानी ली हूँ, उसमें से दो तीन चम्मच डाल देते इसे मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से जब हम घोल बनाएंगे ना बैटर, तो जो बेसन का घोल है वो अच्छी तरह से फूलता है हमारे पकोड़े के लिए और अजवाइन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है पकोड़े में। अब यहाँ पर बेसन यानी चने का आटा ली हूँ मैंने, तो एक किलो के करीब हमारे आलू थे, तो उसके लिए मैंने 300 ग्राम के करीब बेसन ली हूँ यानी चने का आटा। इसे हमें छान कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका थोड़ा सा गाढ़ा घोल बनाकर तैयार करना है। इसमें कोई भी तरह के लम्स ना हो, इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमेशा थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही इसका बैटर मिक्स करें, वरना क्या है बैटर पतला होने लगता है। और इसके लिए थोड़ा सा हमें गाढ़ा बैटर चाहिए ताकि जब ब्रेड पर लगाएंगे हम तो ब्रेड पर अच्छी तरह से बेसन का घोल चिपक जाए। यहाँ पर देखिए घोल हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसे मैं गिरा रही हूँ तो एक ही धार में गिर रहा है। इस तरह का हमें बैटर चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, इस तरह से थोड़ा सा गाढ़ा है। एक गिलास पानी ली थी मैंने, उसमें से थोड़ा सा पानी हमारा बच गया है। तो ये घोल भी तैयार है हमारा और जो आलू की स्टफिंग है वो भी थोड़ी ठंडी हो गई है। तो अब ब्रेड ले लेते हैं पकोड़े के लिए। ब्रेड के अंदर हम आलू की स्टफिंग भर देते हैं। आलू की स्टफिंग अच्छे से ठंडी हो जाए उसके बाद ही हमें इस पर भरना है। तो कम ज़्यादा स्टफिंग आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हो। अच्छी तरह से चिपका देंगे हम ब्रेड के ऊपर, किनारियों पर अच्छी तरह से लगा देंगे ताकि जब ब्रेड चिपकाए तो अच्छे से चिपक जाए और किनारियों तक अच्छी तरह से आलू का मसाला हो। तो यहाँ पर देखिए आलू की स्टफिंग मैंने लगा दी हूँ। दूसरी ब्रेड की स्लाइस ले लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे। हल्के हाथों से इस तरह से थोड़ा दबा देंगे ताकि ये चिपक जाए। ये देखिए इस तरह से। अब इसे कट करेंगे हम। यहाँ पर हम चाकू की मदद से बीच में से कट कर लेंगे। तो इस तरह से तिरछा कट करेंगे ताकि एक ब्रेड हमने जो अभी लिया है उसमें से दो पकोड़े हमारे बनके तैयार हो।
ये देखिए इस तरह से हमारे दो ब्रेड के पकोड़े तैयार हो जाते हैं। तो इसे एक बर्तन में रखते जाएंगे हम और इसी तरह से बाकी सारे बनाते जाएंगे। यहाँ पर सारे मैंने ब्रेड के पकोड़े बना ली हूँ और बाईस के करीब हमारे ब्रेड के पकोड़े बनकर तैयार हुए। तो इसमें से आप चाहे तो आधे फ्रिज में भी रख सकते हो और दूसरे दिन इफ्तारी में फ्राई करके भी खा सकते हो। और हमने यहाँ पर एक किलो के करीब आलू की स्टफिंग ली थी, वो पूरी ख़त्म हो गई है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। Bread pakoda को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने तेल अच्छे से गर्म कर ली हूँ। उसमें से ही एक बड़ा चम्मच तेल हम बेसन के बैटर में डालेंगे। इससे पकौड़े हमारे एकदम crispy बनते हैं। और इसे मिक्स कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब एक एक ब्रेड की स्लाइस ले लेते हैं। ब्रेड की स्लाइस को इस तरह से बेसन के घोल में डिप करेंगे हम, दोनों तरफ से अच्छे से कोटिंग लग जाए। और फिर इसे इस तरह से उठाते हुए हमें ऐसा कर लेना है और तेल में डाल देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसी तरह से दूसरी स्लाइस भी मैं डाल देती हूँ। तो कढ़ाई के हिसाब से आप ब्रेड के पकोड़े फ्राई करें। इसमें इस तरह से उठाकर तेल में डाल देना है। थोड़ा थोड़ा तेल इस तरह से डालेंगे हम और गैस की फ्लेम मीडियम ही रखनी है। देखिए अंदर की आलू की स्टफिंग तो हमारी पकी हुई है, सिर्फ जो हमने बेसन का घोल बनाया है ना उसे ही हमें फ्राई करना है crispy करने के लिए। रमज़ान में इस तरह से ब्रेड पकौड़े मैं ज़्यादा ही बना लेती हूँ और फ्रिज में रख देती हूँ और दूसरे दिन भी हम इसे फ्राई करके खाते हैं। बच्चों को तो बहुत ही पसंद आते हैं ये। तो आलू का मसाला एक बार ही आप भी इस तरह से ज़्यादा बना लें और दूसरे दिन भी बच्चों को इफ्तारी में दे सकते हो। तो देखिए एक तरफ से फ्राई हो गया है, इसे हम पलट लेते हैं। माशाल्लाह इसकी साइज़ भी कितनी बड़ी साइज़ की होती है। एक एक बच्चों को दे दोगे ना तो बच्चों का पेट भर जाएगा। और इसकी स्टफिंग भी बहुत ही मज़ेदार होती है, चटपटी सी। उलटते पुलटते हल्का सा सुनहरी कलर आने तक हम इसे फ्राई करेंगे। यहाँ पर देखिए ब्रेड पकोड़े पे अच्छा सा सुनहरी कलर आ गया है, बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं। इसे निकाल लेते हैं हम। देखिए कितने बड़े साइज़ के दिख रहे हैं। आप बच्चों को चाहे तो टमाटर केचप के साथ भी इसे दे सकते हो, बहुत ही खाने में मज़े के लगते हैं। तो बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल ही हमने Bread pakoda बनाकर तैयार किया है। ये देखिए कितने crispy करारे दिख रहे हैं और बहुत ज़्यादा तेल भी नहीं जाता इसमें। एक काट के भी दिखा देती हूँ मैं आपको। तो बीच में से मैं एक कट लगा लूँगी। ये देखिए इसकी आवाज़ सुनिए पहले, crispy कितने हैं।
गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी, जो भी हमने गरम मसाले वगैरह डाले तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। बच्चों को टमाटर केचप के साथ या ऐसे ही दोगे ना तो इफ्तारी में बच्चे खुश हो जाएंगे। तो ये ज़रूर बना के देखना।
दूसरा बैच भी हमारे ब्रेड पकौड़े का फ्राई हो गया, इसे भी निकाल लेते हैं। ब्रेड पकौड़े के साथ हरी मिर्च भी फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए हरी मिर्च को धोकर अच्छे से सुखा लेना है ताकि तेल में जाकर उड़े नहीं, और बीच में से दो टुकड़े कर लेने हैं। तो ये हरी मिर्च को हाफ फ्राई ही करना है। ऊपर से नमक डालकर ब्रेड पकौड़े के साथ खाने में बहुत ही मज़े की लगती है। बच्चों को दे रहे हो तो आप टमाटर केचप के साथ भी दे सकते हो। थोड़ा सा नमक डाल देंगे मिर्चों के ऊपर। तो देखिए इसी तरह से बाकी सारे ब्रेड पकोड़ा हम फ्राई करके डिश आउट कर लेते। तो देखिए रमज़ान महीने में तो हर किसी के घर पे ब्रेड होते ही है, आलू होते ही है। तो आप इस तरह से ब्रेड पकोड़ा अपने बच्चों को, अपने फैमिली को इफ्तारी के लिए ज़रूर बनाइए, काफ़ी टेस्टी लगते ही है। एक ही खा लोगे ना तो पेट भर जाएगा, इतने बड़े साइज़ के ये बनकर तैयार होते हैं। थोड़ी सी ये स्टफिंग चटपटी होती है ना तो पकोड़े खाने में ज़्यादा अच्छे लगते हैं।
आज के ब्रेड पकोड़े की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।